Hi, good morning to all. मैं doctor Nagendra Thalor, intervention cardiologist. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एक नॉर्मल आदमी को अपने हार्ट के चेकअप के लिए क्या-क्या टेस्ट करवाने चाहिए। अपने शरीर में हार्ट एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑर्गन है जो पूरे शरीर को ब्लड और ऑक्सीजन सप्लाई करती है। तो हार्ट का नॉर्मल फंक्शन करना बहुत ज़रूरी है। इसकी हेल्थ के लिए कुछ बेसिक टेस्ट हैं जो हर व्यक्ति को पता होने चाहिए, और स्पेशली जो gym ज्वाइन करना चाहते हैं या कोई sports ज्वाइन करना चाहते हैं उनको ज़रूर ये बेसिक टेस्ट करवाने चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं blood pressure की। Blood pressure अपना 120 से लेके 80 तक अपन नॉर्मल मानते हैं। यदि अपना 120 से लेके 129 है तो उसको अपन एलिवेटेड blood pressure मानते हैं, और 130 से 139 और 80 से 89 को आजकल उसको स्टेज वन हाइपरटेंशन मान लेते हैं। और इस स्टेज वन हाइपरटेंशन के लिए आपको लाइफ स्टाइल और डाइट मॉडिफिकेशन करना रहता है, इसके लिए मेडिसिन की ज़रूरत नहीं रहती। यदि अपना blood pressure more than 140 और 90 है तो उसको स्टेज टू हाइपरटेंशन मानते हैं। तो उसके लिए आपको लाइफ स्टाइल के साथ साथ में मेडिसिन लेने की भी ज़रूरत पड़ती है। तो blood pressure अपना यदि नॉर्मल है तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो इसको अपन को अपने नॉर्मल रेंज में रखना रहता है। Blood pressure मेजर करने के लिए कम से कम अपने को दो रीडिंग लेनी रहती हैं, और वो भी अलग-अलग टाइम पे। यदि हर बार बीपी हाई आ रहा है, अपनी रेंज से ज़्यादा आ रहा है, तो उसको फिर अपन हाइपरटेंशन बोल देते हैं। दूसरा टेस्ट है Blood sugar का। Blood sugar test अपने को जानना बहुत ज़रूरी है कि अपन डायबिटिक हैं या डायबिटिक होने की रिस्क अपने में ज़्यादा हो सकती है। तो शुगर के लिए अपन दो टेस्ट करते हैं। एक फास्टिंग Blood sugar करते हैं जो कि normal less than hundred milligram रहता है। यदि अपना 100 से 125 है तो अपन प्री डायबिटिक रेंज में आ जाते हैं, और यदि अपना 126 से ज़्यादा आ रही है शुगर तो अपन डायबिटिक रेंज में आते हैं। इसके साथ साथ ही एक अपन हीमोग्लोबिन A one C test करवा सकते हैं। हीमोग्लोबिन ए वन सी रहता है जो कि ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन रहता है कि अपने शरीर में जब शुगर बहुत ज़्यादा हो जाएगी तो वो अटैच हो जाएगी हीमोग्लोबिन से। Haemoglobin A one C average sugar बताता है दो से तीन महीने के ड्यूरेशन का। यदि हीमोग्लोबिन ए वन सी अपना लेस देन 5.6 है तो अपन नॉर्मल रेंज में आते हैं, और यदि अपना 5.7 से लेके 6.4 परसेंट आता है तो अपन प्री प्री डायबिटिक रेंज में आते हैं, और यदि अपना लेवल मोर देन 6.5 परसेंट है तो अपन डायबिटिक में आ जाते हैं। तीसरा टेस्ट अपन करते हैं lipid profile test. Lipid profile test के लिए अपन ब्लड सैंपल लेते हैं और फास्टिंग सैंपल लेते हैं। 10 से 12 घंटे की आपको ओवरनाइट फास्टिंग करना है और मॉर्निंग में आपको अपना सैंपल देना है। तो उसमें अपन total cholesterol, H D L, V L D L, L D L और ट्राइग्लिसराइड का लेवल चेक करते हैं।
टोटल कोलेस्ट्रॉल अपना लेस देन 200 मिलीग्राम रहना चाहिए। तो ट्राइग्लिसराइड अपना लेस देन 150 मिलीग्राम रहना चाहिए। एलडीएल की बात करें तो अपना 70 से 130 की रेंज में रहना चाहिए। एचडीएल अपना यदि फीमेल हैं तो मोर देन 50 रहना चाहिए, मेल हैं तो मोर देन 40 रहना चाहिए और यदि मोर देन 60 हो तो और भी अच्छी बात है। वीएलडीएल का लेवल लेस देन 30 मिलीग्राम रहना चाहिए। नेक्स्ट टेस्ट अपन बात करते हैं CRP, high sensitive C reactive protein की, जो कि वेस्कुलर इन्फ्लामेशन को बताता है। यदि उसका लेवल अपने शरीर में ज़्यादा रहेगा तो वो अपने इन्फ्लामेशन रहेगा बॉडी में और वो अपने ब्लड वेजल्स को डैमेज करेगा और अपने हार्ट अटैक की रिस्क को, स्ट्रोक रिस्क को बढ़ा देता है। तो high sensitive CRP level यदि लेस देन वन है तो अपन लो रिस्क में आते हैं। यदि वन से थ्री मिलीग्राम पर लीटर है तो अपन मॉडरेट रिस्क में आते हैं और यदि अपना लेवल मोर देन थ्री है तो अपन हाई रिस्क में आ जाते हैं। इनके साथ साथ अपने को अपना एक कंप्लीट ब्लड काउंट टेस्ट यानी CBC टेस्ट करवाना रहता है, जिसमें अपन ये देखते हैं कि अपनी बॉडी में हीमोग्लोबिन लेवल कितना है, क्योंकि हीमोग्लोबिन अपनी बॉडी में ऑक्सीजन को लेके जाता है। तो ऑक्सीजन जो कैरिंग कैपेसिटी रहती है वो हीमोग्लोबिन यदि अच्छा रहेगा तो अपनी नॉर्मल रहेगी। तो इसलिए एक बेस लाइन CBC टेस्ट जरूर करवाना है। इसके साथ साथ अपने को एक किडनी फंक्शन टेस्ट और लीवर फंक्शन टेस्ट भी करवाना है, जिसमें ये पता चल जाता है कि अपनी किडनी और लीवर दोनों नॉर्मल काम कर रहे हैं, क्योंकि ये दोनों ऑर्गन बहुत इंपॉर्टेंट है जो अपने शरीर के मेटाबॉलिज्म को, बीपी को, फ्लूइड बैलेंस को, कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करते हैं। ब्लड टेस्ट करवाने के बाद में एक अपने को ECG करवाना है। ECG में अपन ये देखते हैं कि हार्ट की इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी कैसी चल रही है, यानी अपने की हार्ट की जो रेट है वो नॉर्मल है, रिदम है जो रेगुलर चल रही है या इरेगुलर चल रही है, या कोई अपने ECG में कोई और चेंज तो नहीं है। नेक्स्ट टेस्ट अपन एक 2DEchocardiography करवाना रहता है। 2DEchocardiography में अपन ये देखते हैं कि अपने हार्ट की जो पंपिंग कैपेसिटी है वो अपनी नॉर्मल है, अपने हार्ट के वाल्स नॉर्मल हैं, हार्ट में कोई होल नहीं है, कोई कंजेनाइटल एनोमली नहीं है, हार्ट की मसल्स नॉर्मल है, मसल्स की कोई दिक्कत नहीं है। हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी जो हार्ट की मसल्स की एक डिजीज़ है, ये बहुत कॉमन रहती है। यूजुअली जो लोग sports में रहते हैं या एथलेटिक रहते हैं और सडन जो एक्सपायर हो जाते हैं उनमें मोस्ट कॉमन कॉज रहता है हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी। तो अपन इको यदि करवाते हैं तो उसमें पहले से अपने डायग्नोस्ड हो जाता है, तो इको में अपना हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी डायग्नोस्ड हो जाता है तो उन लोगों को अपन एडवाइस कर सकते हैं कि आप ज़्यादा हेवी एक्सरसाइज ना करें। तो ये कुछ बेसिक टेस्ट हैं, यदि अपन ये इनके बारे में जानते हैं तो अपने हार्ट को अपन हेल्दी रख सकते हैं। धन्यवाद।